नमस्कार साथियों, वेलकम आप सभी का। तो साथियों आज हम मैच कवर करेंगे इटली रोम टी टेन दो हज़ार चौबीस का सैंतालीसवां टी टेन मुकाबला जो खेले जाने वाला है KEL vs RGD के बीच में। तो दोस्तों मुकाबला 21 अगस्त को खेले जाने वाला है, बारह बजकर तीस मिनट पर मैच स्टार्ट होगा Roma cricket ground Rome Italy की पिच पर। तो दोस्तों आज के मैच में हम जीएल टीम कैसे बना के चलें, कौन से खिलाड़ी को कैप्टन लगाएं, कौन सा खिलाड़ी हमारी टीम में वॉइस कैप्टन देखने को मिलेगा, और जितने भी दोस्तों टी टेन के मैचेस चल रहे हैं उसमें अगर आपको जीएल विन करना है तो काफी ज्यादा आसान है जीएल विन करना। ये नहीं बोलूंगा दोस्तों नंबर एक की पोजीशन आपकी ही देखने को मिलेगी, लेकिन दोस्तों काफी अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो ग्रैंड लीग टीम से। कैप्टन वॉइस कैप्टन लगभग दोस्तों फिक्स ही देखने को मिलेंगे, वही खिलाड़ी आपको कैप्टन देखने को मिलेगा जो दोस्तों रिसेंट के मैचों में काफी अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहा हो। ये नहीं रहेगा कि किसी खिलाड़ी का छह परसेंट सिलेक्शन है और वो खिलाड़ी दोस्तों सौ प्लस पॉइंट आपको निकाल के देके जाए, ऐसा बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा। सिर्फ दोस्तों तीन चार ऐसे खिलाड़ी हैं जो आपको ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिलेंगे जिनका काफी लो सिलेक्शन है। इतना भी नहीं रहेगा दोस्तों कि छह परसेंट किसी खिलाड़ी का सिलेक्शन है वो खिलाड़ी आपको कैप्टन देखने को मिल जाए या फिर ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिल जाए। जिस खिलाड़ी का दोस्तों चालीस परसेंट या फिर पचास परसेंट या फिर दोस्तों दो तीन मैचों में वो खिलाड़ी ड्रीम टीम में देखने को मिला हो, उस खिलाड़ी को अगर आपने ट्राई कर लिया वो कभी भी आपको ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिल सकता है। छोटी छोटी बातें दोस्तों आपको ये चीज नोट करके चलना पड़ेगा और आप एक बेस्ट ग्रैंड लीग की टीम बना के चल सकते हो टी टेन के मैचों में। तो दोस्तों आज के मैच में हम जानेंगे कि कौन सा खिलाड़ी आज के मैच में हमें ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिलेगा, कौन से खिलाड़ी को कैप्टन लगाएं, कौन सा खिलाड़ी वॉइस कैप्टन रहेगा। तो ये पूरी जानकारी दोस्तों आपको वीडियो के अंदर मिलने वाली है। वीडियो को दोस्तों कंप्लीट देखते चलना और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट से दोस्तों वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली लगातार अपडेट आपको इस चैनल से मिलती रहे। और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना, नीचे दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। बात करेंगे सबसे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में कि पिच कैसी है, बैटिंग फ्रेंडली रहेगी या फिर दोस्तों इस पिच पर स्पिनर्स काफी अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे या फिर पेसर्स को विकेटें मिलेंगी, क्योंकि ये चीज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पिच के बारे में बात कर लेते हैं कि Roma cricket ground Rome Italy की जो पिच है वो कैसी है। तो पिच दोस्तों आपको बैटिंग पिच देखने को मिलेगी। टोटल इस पिच पर तैंतालीस टी टेन मुकाबले खेले गए हैं। जो टीम पहले बैटिंग करती है उस टीम ने बाईस मुकाबले जीते हैं, सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने इक्कीस मुकाबले जीते हैं। एवरेज स्कोर की बात करें तो जो टीम दोस्तों पहले बैटिंग करती है उसका एवरेज स्कोर एक सौ पैंतीस के करीब देखने को मिल सकता है और यहां पर सबसे ज्यादा स्कोर लगभग दोस्तों आर ओ आर की टीम ने बनाया हुआ है एक सौ अट्ठानवे रन का और सबसे कम स्कोर दोस्तों आरसी का है ओनली सैंतालीस रन पे ऑल आउट है। उसी के साथ बॉलिंग की बात कर लेते हैं। लास्ट के जो पांच मुकाबले यहां पर खेले गए हैं उसमें दोस्तों पेसर्स को तेईस विकेट और स्पिनर्स को चौबीस विकेट मिली है, यानी कि रिसेंट के जो मुकाबले इस पिच पर खेले गए हैं उसमें दोस्तों पेसर्स ने भी काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, प्लस में स्पिनर्स को भी विकेट मिली है। तो स्पिनर दोस्तों आज के मैच में आपको ट्रम्प प्लेयर भी देखने को मिल सकते हैं। उसके साथ स्कोरिंग पैटर्न नब्बे से नीचे सात बार स्कोर, नब्बे और एक सौ दस के बीच में सात बार स्कोर, एक सौ ग्यारह एक 130 के बीच में भी सात बार स्कोर और 130 से ऊपर इस पिच पे दोस्तों 22 बार स्कोर देखने को मिला है। तो पिच पे दोस्तों स्पिनर्स काफी अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए नजर आएंगे। तो रिसेंट वाले मैचों के अकॉर्डिंग एक बार बात कर लेते हैं कि रिसेंट में जो यहां पर टी टेन के मैचेस चले हैं उसमें दोस्तों स्पिनर्स को कितनी विकेट मिली है और पेसर्स ने क्या परफॉर्मेंस किया है, बैटिंग ऑर्डर ने कितना रन यहां पर दोस्तों टारगेट के तौर पर रखा है कि चेस करने वाली टीम दोस्तों कितने रन बना पाई कि यहां पर मैच को विन करके लेके गई या फिर दोस्तों हारी है। तो रिसेंट में R O R versus R C के बीच में मुकाबला खेला गया था। आर ओ आर की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए 133 रन 135 रन का टारगेट रखा, चेस करती हुई टीम आरसी की ओनली 116 रन पे तीन विकेट, जिसमें पांच विकेट दोस्तों स्पिनर्स को मिली, चार विकेट पेसर्स को। उसके बाद R B M S versus K E L के बीच मुकाबला खेला गया, तीन विकेट स्पिनर्स को, चार विकेट पेसर्स को। उसके बाद आरसी वर्सेज आरबीएमएस के बीच मुकाबला खेला गया था, दो विकेट यहां पर स्पिनर्स को मिली थी, तीन विकेट दोस्तों पेसर्स को। उसके बाद KEL vs RC नौ विकेट स्पिनर्स, छह विकेट दोस्तों यहां पर पेसर्स को मिली है। यानी कि रिसेंट के मैचों में दोस्तों पेसर्स ने भी काफी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, प्लस में स्पिनर्स ने भी दोस्तों यहां पर विकेटें निकाली है। बैटिंग ऑर्डर भी दोस्तों काफी अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए इस पिच पर नजर आया है। बात कर लेते हैं हेड टू हेड के रिकॉर्ड के अनुसार, तो हेड टू हेड में दोनों टीमों के बीच अभी तक एक ही मुकाबला खेला गया है, जो मैच दोस्तों यहां पर KEL की टीम ने विन किया था। रिसेंट के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग पांच में से दो मुकाबले KEL की टीम विन करके आ रही है और RGD की टीम रिसेंट के पांच में से तीन मुकाबले विन करके आ रही है। यानी कि हेड टू हेड के परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग KEL की टीम थोड़ी सी बेटर टीम देखने को मिलेगी, लेकिन रिसेंट में दोस्तों यहां पर RGD की टीम ने एक मुकाबला विन किया हुआ है। हेड टू हेड प्लस में रिसेंट 50-50 का कॉम्बिनेशन बेस्ट रहेगा आज के मैच में, क्योंकि एक मुकाबला ज्यादा विन करके रखा है RGD की टीम ने और हेड टू हेड में दोस्तों वो मुकाबला विन करके रखा है यहां पर KEL की टीम ने। बात कर लेते हैं दोस्तों यहां से KEL की फाइनल प्लेइंग 11 प्लस में प्लेयर परफॉर्मेंस के हिसाब से कौन से खिलाड़ी को लेके चलना है, कौन सा खिलाड़ी बेस्ट कैप्टन रहेगा। तो नंबर एक का खिलाड़ी दोस्तों ईशान, जो कि रिसेंट में पांच run zero wicket, तेरह run zero wicket, बारह रन एक विकेट, इकतीस रन नाबाद प्लस में एक विकेट, अट्ठारह विकेट दोस्तों निकाल चुका है टी टेन मैचों में, इकतीस मुकाबले खेले हैं, सोलह का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। ये खिलाड़ी दोस्तों आपको ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिल सकता है, लो सिलेक्शन में देखने को मिलेगा। उसी के साथ विशाल जो कि रिसेंट में 20 रन प्लस में जीरो विकेट, उसके बाद 28 रन एक विकेट, 100 रन नाबाद जीरो विकेट, 22 रन एक विकेट, सात मुकाबले टी टेन के चार विकेट है, 20 का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। उसके साथ विमुक्ति रिसेंट में जीरो रन एक विकेट, सात रन दो विकेट, ग्यारह रन दो विकेट, छह रन, उसके बाद छब्बीस रन नाबाद, चौबीस विकेट इसके पास है टी टेन फॉर्मेट में, चौदह का एवरेज स्कोर बैटिंग से। रिसेंट के मैचों में दोस्तों विकेटें कंटिन्यू निकाल के लेके जा रहा है, कंटिन्यू तीन मैचों में। उसके साथ दोस्तों उस्मान यहां पर रिसेंट में चौबीस जीरो बारह, उसके बाद जीरो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट और पांच मुकाबले टी टेन फॉर्मेट के, आठ विकेट इसके पास है, अठारह का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है। उसके साथ दोस्तों नंबर पांच का खिलाड़ी जो कि रिसेंट के मैचों में छब्बीस एक, फिर तीन मैचों में बैटिंग नहीं है, बॉलिंग भी इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को नहीं मिली, नौ मैचों में ओनली दो ही विकेट अभी तक इस खिलाड़ी को मिली हुई है। उसके साथ दोस्तों विनीला परेरा रिसेंट में आठ रन जीरो विकेट, उसके बाद फ्लॉप है कंटिन्यू, एक ही मैच में एक विकेट अभी तक इस खिलाड़ी को मिली है और टी टेन मैचों में दो विकेट के साथ इस खिलाड़ी ने परफॉर्मेंस अभी तक किया है। तो यहां पर दोस्तों ट्रंप कार्ड खिलाड़ियों की बात करें तो यहां से नीचे के आपको तीन खिलाड़ी, ये खिलाड़ी आपको ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिल सकते हैं और एक दोस्तों आपको ईशान यहां से ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिल सकता है। कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में इन दोनों खिलाड़ियों का हाई सिलेक्शन आपको देखने को मिलेगा। उसी के साथ दोस्तों बात कर लेते हैं बॉलिंग के बारे में कि यहां से बॉलर किस प्रकार का परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं। तो सबसे पहले उदय जो कि रिसेंट के मैचों में फ्लॉप ही है, आठ मैचों में एक का एवरेज स्कोर है, यहां से फ्लॉप करके ड्रॉप करके चलना है क्योंकि रिसेंट के कंटिन्यू मैचों में फ्लॉप ही है। उसके साथ अचिंता जो कि रिसेंट में जीरो, फिर उसके बाद कंटिन्यू एक एक विकेट, उसके बाद फ्लॉप है, फिर दोस्तों कंटिन्यू परफॉर्मेंस, एक्सपीरियंस बॉलर है, उनतीस मैचों में बत्तीस विकेट निकाल चुका है। बॉलिंग सेक्शन में ऐड करके चलना है। उसके साथ दोस्तों विकेट कीपर ऑप्शन ये आपकी टीम में ड्रॉप ही रहेगा क्योंकि यहां पर आठ मैचों में अभी तक इस खिलाड़ी ने एक भी रन नहीं बनाया हुआ। उसके साथ धनुष का सिल्वा विकेट कीपर ऑप्शन, रिसेंट के कंटिन्यू मैचों में दोस्तों फ्लॉप है, एक मैच में पंद्रह रन प्लस में तीन विकेट, सैंतीस मुकाबले खेल चुका है, बारह विकेट अभी तक इस बॉलर को मिली है, लगभग विकेट कीपर ऑप्शन है। उसके साथ फ्रेंडो जो कि रिसेंट में फ्लॉप, उसके बाद कंटिन्यू दो मैचों में परफॉर्मेंस, फिर यहां से फ्लॉप है, चार विकेट अभी तक इस खिलाड़ी ने टी टेन फॉर्मेट में निकाली हुई है। तो यहां से दोस्तों बॉलिंग सेक्शन में आपकी टीम में नंबर आठ का खिलाड़ी अचिंता, यही खिलाड़ी आपकी टीम में इंपॉर्टेंट है। बाकी यहां से सभी खिलाड़ियों को मैं ड्रॉप करके चलूंगा क्योंकि रिसेंट के कंटिन्यू मैचों में दोस्तों ये खिलाड़ी फ्लॉप हैं। उसके साथ बात कर लेते हैं सेकंड टीम के बारे में, RGD के फाइनल प्लेइंग इलेवन प्लस में प्लेयर परफॉर्मेंस। इस टीम से दोस्तों काफी बेटर ऑप्शन है कैप्टन और वॉइस कैप्टनसी के लिए। तो सबसे पहले Mubarak Hossain wicket keeper option, recent के कंटिन्यू दोनों मैचों में काफी अच्छा परफॉर्मेंस, चौसठ रन पचपन रन नाबाद, उनचास मुकाबले टी टेन के तीस का एवरेज स्कोर बैटिंग से काफी बेस्ट चॉइस है कैप्टन और वॉइस कैप्टनसी में। उसके साथ मुनीब जो कि विकेट कीपर ऑप्शन, रिसेंट में छत्तीस रन जीरो विकेट, उसके बाद चौदह रन नाबाद, फिर उसके बाद फ्लॉप है, फिर दोस्तों कंटिन्यू काफी बढ़िया परफॉर्मेंस बॉलिंग से, पैंतीस विकेट इसके पास है टी टेन फॉर्मेट में, सोलह का एवरेज स्कोर इस खिलाड़ी का बैटिंग से है, काफी बढ़िया ऑप्शन है कैप्टन वॉइस कैप्टनसी में। तो यहां से दोस्तों दोनों विकेट विकेट कीपर सीवीसी में काफी अच्छे चॉइस देखने को मिलेंगे। हरप्रीत विकेट कीपर ऑप्शन, रिसेंट में पच्चीस पांच सात तिरसठ रन नाबाद, छह रन एक सौ तीन रन और नौ विकेट इसके पास है टी टेन फॉर्मेट में, एवरेज स्कोर काफी बढ़िया है बैटिंग से, बत्तीस का एवरेज स्कोर है। उसके साथ दोस्तों जादरन रिसेंट में उनतीस रन नाबाद एक विकेट, ग्यारह रन एक विकेट, एक रन दो विकेट, फिर फ्लॉप है इकसठ रन प्लस में दो विकेट, अट्ठाईस विकेट अभी तक इस खिलाड़ी ने निकाली है टी टेन फॉर्मेट में। ये खिलाड़ी भी दोस्तों काफी अच्छा चॉइस है, ड्रॉप करके नहीं चलना है। उसके साथ मुख्तियार सिंह रिसेंट में छह रन दो विकेट, छह रन एक विकेट, दस रन तीन विकेट, उसके बाद फिर से तीन विकेट, पच्चीस रन नाबाद प्लस में दो विकेट, उनचास विकेट इसके पास है टी टेन फॉर्मेट में। ये खिलाड़ी दोस्तों आपकी टीम में कैप्टन और वॉइस कैप्टनसी में ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिलेगा। हाई सिलेक्शन तो है लेकिन सीवीसी में थोड़ा सा लो सिलेक्शन है। उसके साथ नंबर छह का खिलाड़ी जो कि रिसेंट के मैचों में दोस्तों दो ही विकेट है, चार विकेट अभी तक इस बॉलर को मिली है। टोटल टी टेन मैचों में आठ मुकाबले अभी तक इस खिलाड़ी ने खेले हैं। उसके साथ दोस्तों बॉलिंग सेक्शन की बात कर लेते हैं Rgd की तरफ से, तो जितेंद्र प्रकाश रिसेंट में एक विकेट, उसके बाद फिर से एक विकेट, फिर यहां से कंटिन्यू फ्लॉप है, फिर दोस्तों दो विकेट, सैंतीस मुकाबले खेल चुका है, उन्नीस विकेट इसके पास है टी टेन फॉर्मेट में। सिफात अमीन रिसेंट में फ्लॉप कंटिन्यू, फिर यहां से एक विकेट, फिर दो मैचों में जीरो जीरो विकेट, उसके बाद एक विकेट, दस मुकाबले टी टेन के, दो विकेट अभी तक इस खिलाड़ी ने निकाली हुई है। उसके साथ नंबर नौ का खिलाड़ी अली जो कि रिसेंट के कंटिन्यू पांच छह मैचों में दोस्तों बॉलिंग इस खिलाड़ी की तरफ से देखने को नहीं मिली है, न ही बैटिंग देखने को मिली है। आठ का एवरेज को टी टेन फॉर्मेट में है, ड्रॉप करके चलना है। उसके साथ रेयान जो कि रिसेंट में कंटिन्यू दोस्तों फ्लॉप है, ड्रॉप करके चलना है। उसके साथ मंसूर रिसेंट के कंटिन्यू मैचों में एक एक विकेट के साथ परफॉर्मेंस है, छह विकेट अभी तक इस खिलाड़ी को मिली हुई है। तो यहां से दोस्तों आप दो ही खिलाड़ी ट्राई करके चल सकते हो, मंसूर प्लस में जितेंद्रा। बाकी यहां से सभी खिलाड़ी आपकी टीम में ड्रॉप देखने को मिलेंगे। लगभग दोस्तों बारह ही खिलाड़ी आपको देखने को मिलते हैं दोनों टीमों से, पिक करके चलने हैं ग्यारह खिलाड़ी। कैप्टन वॉइस कैप्टन आपका बेस्ट होना चाहिए, बस इतना काम करना है। जीएल टीम आपकी काफी बढ़िया रैंक करती हुई नजर आएगी। उसके साथ दोस्तों बात कर लेते हैं यहां पर फैंटेसी के हाई सिलेक्शन वाले खिलाड़ियों के बारे में। उससे पहले दोस्तों अगर अभी तक जिस भी भाई ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है वो फटाफट से टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। प्लस में दोस्तों वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली लगातार अपडेट आपको इस चैनल से मिलती रहे। फैंटेसी के हाई सिलेक्शन वाले खिलाड़ी ईशान, विशाल, इरोस, उसके साथ दोस्तों विनीला परेरा, इधर से दोस्तों मुबारक, मुबीन और उसके साथ जादरन, फिर उसके साथ मुख्तियार सिंह। ट्रंप कार्ड खिलाड़ी दोस्तों अचिंता और यहां से धनुष्का सिल्वा, इधर से दोस्तों हरप्रीत और यहां से दोस्तों आपको अब्दुल्ला। ये खिलाड़ी चार हैं जिनका ट्रंप कार्ड खिलाड़ी आज के मैच में देखने को मिलेंगे। लो सिलेक्शन पे आपको इन खिलाड़ियों का लो सिलेक्शन देखने को मिलेगा, लेकिन दोस्तों यहां से आपको captain vice captain high selection वाले खिलाड़ियों में ही ट्राई करके चलना है। बात कर लेते हैं दोस्तों मेरी आज की फाइनल फैंटेसी टीम के बारे में। तो यहां से विकेट कीपर दोस्तों मैंने तीन के तीन यहां पर पिक करके रखे हैं rgd की तरफ से, क्योंकि तीनों खिलाड़ी दोस्तों आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से परफॉर्मेंस करते हुए नजर आएंगे। और यहां से दोस्तों बैटिंग सेक्शन की बात करें तो परेरा को मैंने पिक किया है, एक ही यहां से बैटिंग ऑर्डर देखने को मिलेगा। उसके साथ साथ दोस्तों आपको यहां से बॉलिंग सेक्शन में तीन बॉलर, सेकंड टीम में भी आपको तीन बॉलर देखने को मिलेंगे। Captain vice captain second team में दोस्तों मेरा वाइस कैप्टन थोड़ा सा रिस्की है, बाकी यहां पर सभी खिलाड़ी आपको सेफ ही देखने को मिलेंगे, हाई सिलेक्शन वाले खिलाड़ी देखने को मिलेंगे और एक दो खिलाड़ी ऐसे हैं जिनका थोड़ा सा लो सिलेक्शन है, जो कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि 40-50% वाले सिलेक्शन आपको ट्रंप कार्ड खिलाड़ी देखने को मिलेंगे, लेकिन आप उन खिलाड़ियों को सीवीसी में पिक करके मत चलना। तो ये मेरी आज की दो फाइनल फैंटेसी टीमें रहेंगी। बाकी अपडेट टेलीग्राम चैनल पे, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से ज्वाइन कर लेना, प्लस में वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आने वाली लगातार अपडेट के लिए। तो मिलता हूं दोस्तों नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।